Hi everyone and welcome to all, myself Divya, and in today's video we are going to discuss about Whitehat Junior. Guys, आज के इस video में मुझे आप लोगों को Whitehat jr से रिलेटेड एक छोटा सा अपडेट देना है। कहने के लिए छोटा सा अपडेट है, लेकिन अगर यही आपको नहीं पता होता है तो आपके माइंड में बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न क्रिएट कर देता है। इसलिए ज़रूरी है कि जो कन्फ्यूज़न है उसे क्लियर कर देना, ठीक है। सो, उसके लिए आपको इस video के लास्ट तक बने रहना है, आपको पता चल जाएगा कि वो अपडेट क्या है। गाइज़, मुझे आज बहुत सारे मैसेजेस भी रिसीव हो रहे थे इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब कमेंट सेक्शन में, या मेल भी कर रहे थे। जो कैंडिडेट्स ऑलरेडी अप्लाई कर रखे हैं उन लोग, वो लोग काफ़ी परेशान भी थे, ठीक है। तो मैं सबको रिप्लाई नहीं कर पाई हूँ, बट पॉसिबली मेरे को जितना पॉसिबल हो पाया उतना मैं रिप्लाई की और उन लोगों को अपडेट्स के बारे में भी बताई, ठीक है। सो, मुझे लगा कि एक बार यूट्यूब पे ही मैं बता दूँ ताकि सबको पता चल जाए। तो वो अपडेट ये है गाइज जो मैं बताने वाली हूँ, आप प्लीज़ उसे ध्यान से समझिएगा, <laughs> मैं भी उसे इजी वे में समझाने की कोशिश करूँगी। जिन लोगों ने Whitehat jr पे टीचर बनने के लिए अप्लाई किया हुआ है या फिर उनका डेमो राउंड हो चुका है या डेमो राउंड होने के लिए डेट्स दिए गए हैं, लाइक डेमो वन के लिए या डेमो टू के लिए, डेमो थ्री के लिए, लाइक जिसका डेमो वन हो गया है तो डेमो टू के लिए डेट दिए गए होंगे, डेमो टू हो गया है तो डेमो थ्री के लिए डेट्स दिए गए हैं, ठीक है। अगर इन ऐसा किन्हीं के साथ है और आज से जिनका आज अगर डेट दिया गया होगा या फिर आज से आने वाले दो सप्ताह तक, यानी बीस दिन लेकर के चलिए, आज से आने वाले बीस दिन तक के बीच में अगर कोई डेट्स था कि आपका डेमो टू लिया जाएगा या डेमो थ्री लिया जाएगा, तो नहीं होगा आपका इंटरव्यू। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसे पोस्टपोन कर दिया गया है। अगर आपका डेट लेट सपोज कि आज दिया गया है, ठीक है, आपने डेमो वन दिया वन वीक पहले और इन लोगों ने बताया कि आपका डेमो टू होगा आज के दिन, ठीक है। तो आज आप कांटेक्ट किए, आज आप रेडी थे कि चलो ठीक है आज डेमो है मेरा, डेमो टू है, बट क्या होगा कि इंटरव्यूअर आपको साफ मना कर देगा और कह देगा कि आपका जो डेमो राउंड टू है उसे postponed कर दिया गया है और जो न्यू डेट होगा वो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। वैसा ही डेमो वन वालों के साथ, टू वालों के साथ, थ्री वालों के साथ, इवन ये सब भी हो सकता है कि जो अप्लाई किए हैं उनको टेलीफोनिक राउंड के लिए मेल ना आए, या अगर आ भी जाए तो जो उन्होंने शेड्यूल किया है डेट, उस डेट पे उनका इंटरव्यू ना हो। तो ऐसे सिचुएशन में आपको टेंशन नहीं लेना है गाइस, आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, घबराना नहीं है कि क्या ये साइन है कि हम रिजेक्शन का साइन है या ये लोग के पास वैकेंसीज़ नहीं है या इन लोगों ने मुझे रिजेक्ट कर दिया है। ऐसे सवाल आपके माइंड में नहीं आना चाहिए। और मैं इसलिए ये सब बोल रही हूँ क्योंकि मुझे जो मैसेजेस या फिर मेल्स रिसीव हो रहे हैं वो ऐसा ही है। जो कैंडिडेट्स हैं वो पूछ रहे हैं कि मैम उन लोगों ने इतना लॉन्ग पोस्टपोन कर दिया है, लाइक आज की जगह पे बीस दिन बाद कह रहे हैं कि लेंगे वो लोग, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि ये लोग मुझे रिजेक्ट करना चाहते हैं या रिजेक्ट कर दिए हैं, या फिर हो सकता है इनके पास वैकेंसीज़ नहीं है। तो आखिर रीज़न क्या है कि ये लोग जो है डेमो राउंड को डेट देने के बाद भी पोस्टपोन कर रहे हैं, वो भी इतना लंबा, इतना लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए। क्या रीज़न है इसके पीछे? तो गाइज़ आप टेंशन मत लीजिए, ये कोई साइन नहीं है रिजेक्शन का। इन्होंने पोस्टपोन इसलिए किया है क्योंकि WhiteHat jr का उनकी टीम का ऐसा कहना है कि उनकी तरफ से कोई टेक्निकल इश्यूज़ हो गए हैं, ठीक है, टेक्निकल अपग्रेड्स करने हैं, जिसकी वजह से आज से वो टू वीक्स तक, मोस्टली मोस्ट प्रोबेबली ट्वेंटी डेज़ तक वो किसी का भी इंटरव्यू नहीं ले पाएंगे। अगर उन किसी का कंडक्ट करवाया गया है, डेट्स दिए गए हैं, तो उसे वो लोग पोस्टपोन करके न्यू डेट दे देंगे, ठीक है। तो मेन रीज़न यही है कि कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से ऐसा हो रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको रिजेक्ट कर दिए हैं या रिजेक्शन का साइन है या उनके पास वैकेंसीज़ नहीं है। वैकेंसीज़ भी हैं, वो आपको सिलेक्ट भी करेंगे। अगर आप बेहतर हैं, आप हंड्रेड परसेंट देते हो तो डेफिनेटली सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अभी जो आपको पोस्टपोन किया जा रहा है उसके पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है, सिंपल सा, वो है कि कुछ टेक्निकल इश्यूज़ हो गए हैं, कुछ टेक्निकल अपग्रेड्स करवाना है, करना है, जिसकी वजह से वो लोग पोस्टपोन कर दिए हैं इंटरव्यू को। सिंपल सा बात है। तो इसमें आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने अप्लाई किया हुआ है या फिर आपको किसी भी राउंड्स के लिए डेट्स मिला हुआ है तो आप उस दिन रेडी रहिए, इंटरव्यूअर आपको बता देंगे कि हाँ भाई आपका जो डेट था वो पोस्टपोन होकर के इस डेट को होगा, न्यू डेट आपको बता देंगे। और अच्छा है कि आपको टाइम मिल जाएगा, एटलीस्ट आप प्रिपेयर कीजिए, जितना बेहतर हो सके उतने अच्छे से आप प्रिपरेशन कीजिए। लेकिन वही है कि जो आपका नेक्स्ट शेड्यूल डेट होगा उस दिन आपका इंटरव्यू ले लिया जाएगा। अगर आप उसमें बेहतर परफॉर्म करते हो तो आपको नेक्स्ट राउंड के लिए भी ये लोग मेल सेंड करेंगे, आपको सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यही मोस्टली मुझे अपडेट देना था और ये कहने के लिए छोटा है जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन ट्रस्ट मी गाइज, जो कैंडिडेट्स के साथ ऐसा हो रहा है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है और मुझे जिस, जिस तरह से मेल्स और मैसेजेस रिसीव हो रहे हैं उससे यही पता चल रहा है इतना ज़्यादा परेशान है, मैं सबको रिप्लाई नहीं कर पा रही थी। बट येस, मुझे लगा कि ये चीज़ें बताना आप लोगों को ज़रूरी है, इसलिए मैंने शेयर किया है। जिन कैंडिडेट्स के साथ ऐसा हुआ है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि हाँ मेरा भी ऐसा हुआ है, मुझे भी ये डेट दिया गया था और इसे पोस्टपोन कर दिया गया है, ठीक है। और एक चीज़ का आप ध्यान रखिए कि इंटरव्यूअर आपको पोस्टपोन कर दिया गया है बोलता है, ना कि कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। तो घबराने वाली तो कोई बात है ही नहीं। चलिए कोई बात नहीं, ऐसा होता है जब हम इंटरव्यू में अपीयर होने वाले रहते हैं तो हमारे माइंड में काफ़ी सारा सवाल चल रहा होता है और डर सा बना रहता है, पता नहीं क्या होगा, कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो जाएंगे, क्या होगा नहीं होगा, समय पे सब कुछ सही होगा या नहीं होगा। ये जेन्युइन सी चीज़ें हैं गाइस और ये एक हर एक इंसान के माइंड में इस तरह के सवाल आते हैं और वो परेशान होते हैं। लेकिन अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि बातें क्या है, ठीक है।
सो, यही मुझे आज के इस video में आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देना था। उसके साथ साथ फ्रेंड एक और चीज़ मैंने आपको Vedantu से रिलेटेड वैकेंसीज़ के बारे में बताया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है इसके बारे में मैंने आपको बताया है, लेकिन एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि जो आपको अपना रिज्यूम सेंड करना है वो करना है गिवन मेल पे, जो कि जो मेल एड्रेस पे आपको अपना रिज्यूम सेंड करना होगा वो उसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, या फिर कमेंट सेक्शन में मैंने उसे पिन कर दिया है। उसी गिवन जो जीमेल एड्रेस है उसी पे आपको अपना रिज्यूम सेंड कर देना है, ठीक है। और अगर आपका रिज्यूम शॉर्ट लिस्टेड होता है, आपका प्रोफाइल शॉर्ट लिस्टेड होता है, तो डेफिनेटली आपको फिर उसके लिए मेल भी रिसीव हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आप परेशान मत होइएगा। और अगर किसी कारणवश सिलेक्शन नहीं होता है या फिर आपको रिप्लाई बैक नहीं आता है तो आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं, वहाँ पे आ, उनके कॉन्टैक्ट अस में आपको मेल मिल जाएगा। आप उस मेल एड्रेस पे उन्हें मेल कीजिए और पूछिए कि आपका एप्लीकेशन स्टेटस अभी क्या है, आपने रिज्यूम सेंड किया था उसका स्टेटस हमें बता दीजिए। वो लोग डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई करके बताएंगे कि आपका रिज्यूम वो लोग चेक किए हैं या नहीं किए हैं, प्रोफाइल आपका व्यू हुआ है या नहीं हुआ है, क्या स्टेटस है आपके एप्लीकेशन का, वो आपको बता देंगे, ठीक है। So don't worry about that. आप वेट कर लीजिए वन वीक तक, अगर वन वीक तक आपका रिप्लाई नहीं मिलता है तो आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है। एंड लीडो के बारे में जो मैंने आप लोगों को बताया था उसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि रिक्रूटमेंट प्रोसेस जो है वो तीन तरह का है। पहला एप्टीट्यूड टेस्ट होगा आपका, तो मैंने आपको बताया कि एप्टीट्यूड टेस्ट जो होगा आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा। गाइज आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि आप ईजिली उसका आंसर दे सकते हो। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि ये लोग जो भेजते हैं वो एप्टीट्यूड टेस्ट आपको वो एक्सपायर भी हो जाता है, इसलिए आप जब अप्लाई करते हो तो keep checking your mail and जैसे ही आपको मेल रिसीव होता है आप तुरंत उसे अटेम्प्ट करो और अटेम्प्ट करके सबमिट कर दो। अदरवाइज़ उसमें टाइमिंग दी हुई रहती है, उस टाइमिंग के बाद अगर आप अटेम्प्ट करना चाहते हो तो वो एक्सपायर हो जाता है, वो क्वेश्चन आपको क्वेश्चन पेपर खुलेगा ही नहीं आपके सामने, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। जैसे ही आप सबमिट कर दोगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको कॉल ये लोग कॉल करेंगे, इनके टीम की तरफ से आपको कॉल आएगा कि हाँ आप सेलेक्ट हो गए, आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किया है ये भी आपको बता देंगे। एंड नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा इंटरव्यू का ये भी आप लोग वहाँ पे आपको ये लोग बता देंगे। मोस्ट प्रोबेबली एक पीडीएफ सेंड करते हैं वो लोग, जिसे आपको लाइव डेमो में एक्सप्लेन करना होता है। That's it. So stay calm, कोई बात नहीं, बस आपको कॉन्फिडेंट रहना है और अपना हंड्रेड परसेंट देना, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। All the very best to you all. Thank you so much for watching my videos. Video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you, thank you so much.